दोस्तों D K three home design में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आप जानते हैं मेरा नाम डी के लोनकर है और मैं आपके लिए नए नए प्लान्स नए नए डिज़ाइन इस चैनल पर लाते रहता हूँ। तो आज भी आपके लिए एक बढ़िया सा प्लान लाया हूँ जिसका डिटेल मैं आपको समझाऊंगा। यह प्लान जो है जी प्लस वन प्लान है, मतलब ग्राउंड फ्लोर का एक प्लान है और फर्स्ट फ्लोर का भी प्लान है, वो भी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। उसके बाद में उसका थ्री डी front elevation हमने बनाया था, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो प्लीज़ पूरा पूरा वीडियो ज़रूर देखिए और हो सके तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी यह वीडियो शेयर करने की कोशिश ज़रूर करें। प्लान की तरफ बढ़ने से पहले यहाँ पर स्क्रीन पर जो है हमारे ऑफिस का नंबर है, अगर आपको भी प्लान की या डिज़ाइन की ज़रूरत है तो आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं या तो व्हाट्सअप कर सकते हैं। लेकिन हम जो भी सर्विस देते हैं उसके नॉमिनल चार्जेस होते हैं, वो चार्जेस जो है आपको ऑनलाइन पे करना पड़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, यह प्लान जो है क्लाइंट के लिए बनाया था, क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया था और क्लाइंट का प्लॉट का साइज़ जो है 44 फीट बाय 48 फीट 6 इंच का आया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं 44 फीट बाय 48 फीट का यह प्लान प्लॉट है, जिसमें हमने यह प्लान बिठाया। ये जो इस साइड में हमारा रोड है और बाकी के ये तीनों साइड है, तीनों साइड में दूसरे के प्लॉट्स है। लेकिन वेंटिलेशन के लिए हमने इस साइड में पीछे की साइड में थ्री फीट की ऑफसेट छोड़ा है, इस साइड में भी थ्री फीट का ऑफसेट छोड़ा है और फ्रंट साइड में यहाँ पर सेवन फीट का ऑफसेट छोड़ा है। तो यहाँ पर हम छोटा सा गार्डन वगैरह बना सकते हैं। पार्किंग के लिए भी काफ़ी बढ़िया एरिया दिया गया है, लगभग दो कार जो है आराम से पार्क हो सकती है और बाइक वगैरह भी पार्क हो सकती है। तो देखिए ये ग्राउंड फ्लोर प्लान है, उसके बाद में फर्स्ट फ्लोर का प्लान भी मैं आपको दिखाऊंगा। ग्राउंड फ्लोर प्लान आपको शॉर्ट में समझाता हूँ। देखिए ये जो रोड है, रोड से हम यहाँ से एंट्री करेंगे, यहाँ पे हमारा मेन गेट रहेगा। यहाँ से एंट्री करने के बाद हमें पार्किंग के लिए यहाँ पे एरिया मिल रहा है। दो कार जो है हम आराम से पार्क कर सकते हैं। Sixteen feet three inch by fifteen feet का यहाँ पे एरिया मिलता है हमें। उसके बाद में यहाँ पर बाइक वगैरह हम पार्क कर सकते हैं। उसके बाद में स्टेप चढ़ के इस वरांडे पर पहुँच जाएंगे, यहाँ से एंट्री करेंगे इस हॉल में। ये जो है लिविंग का लिविंग रूम है, लिविंग का एरिया है। इसका साइज जो है 19 फीट बाय 22 फीट का है, मतलब उन्नीस फीट बाय 22 फीट का, काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन साइज़ है। इसमें आप देख सकते हैं एक पूजा रूम भी एडजस्ट किया गया है। यहाँ पर हम सोफा सेट वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं या तो आपके हिसाब से आप इसे चेंज भी करवा सकते हैं। और स्टेयर के जो है हमने अंदर से दिए है, यहाँ से हमारी स्टेयर स्टार्ट होती है और हम यू टर्न करके फर्स्ट फ्लोर पर पहुँच जाएंगे। मतलब यहाँ पर जो बालकनी रहेगी ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर, यहाँ पर हम पहुँच जाएंगे। ये फर्स्ट फ्लोर पर आपको और क्लियर समझ में आ जाएगा, क्योंकि देखिए ग्राउंड फ्लोर से हम यहाँ से एंट्री करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे ऊपर। और इसके बाद में ये लिविंग रूम जो है, लिविंग रूम पे यहाँ सर हम ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर देख सकते हैं, यहाँ पे हम गैलरी बना देंगे और यहाँ पर खड़े रहेंगे तो यही सोफा सेट वगैरह हमें नीचे का नज़र आ जाएगा। मतलब ये लिविंग रूम का स्लैब जो है हम डायरेक्टली डबल फ्लोर पर डालेंगे, ठीक है, मतलब बीच में स्लैब नहीं रहेगा। उसके बाद में इस साइड में आ, आते हम तो किचन कम डाइनिंग दिया गया है। 16 फीट 6 इंच बाय 14 फीट का है, मतलब 16 फीट 6 इंच बाय 14 फीट का, काफ़ी बढ़िया एरिया है। किचन भी एडजस्ट हो जाएगा और डाइनिंग भी एडजस्ट हो जाएगा। इस साइड में एक डोर दिया है इस वॉश एरिया को यूज़ करने के लिए और यहाँ से हम बाहर भी निकल सकते हैं और अंदर से भी आ सकते हैं। बाद में हम पहुँच रहे हैं इस बेडरूम की तरफ। देखिए यहाँ पर हमारा बेडरूम है। इससे पहले यहाँ पर कॉमन टॉयलेट बाथरूम समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर बाथरूम और यहाँ पर टॉयलेट दिया गया है।
और ये जो है लिविंग रूम से डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, किचन से भी डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, किसी की प्राइवेसी हमें डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हमने एक बेडरूम दिया है 12 feet ten inch by fourteen feet का इस बेडरूम का साइज़ है, 12 फीट 10 इंच बाय 14 फीट का, काफ़ी बढ़िया साइज़ है। पीछे की साइड में एक डोर भी दिया है इस पैसेज को यूज़ करने के लिए और एक विंडो दिया है या ताकि यहाँ से इस बेडरूम को वेंटिलेशन मिल सके। लास्ट में हम देख रहे हैं ग्राउंड फ्लोर पे 12 फीट बाय 14 फीट का हमारा एक मास्टर बेडरूम दिया गया है, जिसे हमने एक अटैच टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है 4 फीट बाय 8 फीट का। और इस बेडरूम को दो विंडोज़ बताया गया है, तो दो विंडोज़ की वजह से काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन वेंटिलेशन मिलने वाला है। तो इस टाइप में ये 44 फीट बाय 48 फीट 6 इंच का ग्राउंड फ्लोर का प्लान था। अब इसका फर्स्ट फ्लोर का प्लान जो है, ऊपर की मंजिल का प्लान जो है, यह भी हम आपको दिखा देंगे। तो देख देखते हैं ये प्लान। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फर्स्ट फ्लोर का प्लान है, ये भी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया गया था। आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर से हम एंट्री करेंगे, यहाँ से हमारी एंट्री हो जाएगी, इस गैलरी पर पहुँच जाएंगे और यहाँ से हम बाहर भी निकल सकते हैं इस गैलरी पर, इस बालकनी पर। देखिए यहाँ पर जो है इस लिविंग रूम का स्लैब जो है हम डायरेक्टली ट्वेंटी फीट पर डालने वाले हैं। तो यहाँ पर एक गैलरी रहेगी, इस बालकनी, ये बालकनी रहेगी, यहाँ से हम खड़े रहेंगे तो ये नीचे का नज़ारा हमें दिख जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक डोर दिया है इस सीट, जहाँ पर जो हमने पार्किंग के लिए जो एरिया दिया था वहाँ पर हमने सीट आउट एडजस्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम छोटे छोटे प्लांट्स वगैरह भी लगा सकते हैं और यहाँ पर बैठ भी सकते हैं। उसके बाद में किचन जो है हमारा नीचे किचन था, वहाँ पे हमने एक बेडरूम बता बना दिया है 16 फीट बाय 14 फीट का, साढ़े सोलह फीट बाय चौदह फीट का सेम साइज़ है। और इस साइड में एक डोर भी दिया है ताकि यहाँ पर एक बालकनी और गैलरी यूज़ कर सके, ठीक है। बाद में हम देख सकते हैं यहाँ पर नीचे जो है सेम बेडरूम जो हमने दिया था सेम बेडरूम है, नीचे की जैसी है, जिस साइज़ में है और जिस टाइप में है उसी टाइप में हमने यहाँ पर भी बेडरूम एडजस्ट किया है। तो देख देख सकते हैं आप यहाँ पर हमने ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर का प्लान समझा है। आशा करता हूँ कि ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर का प्लान जो है आपको डिटेल में समझ में आया है। अब इसका थ्री डी front elevation हमने बनाया था, वह भी एक बार देख लेते हैं वो किस टाइप में हमने बनाया था। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इस टाइप में हमने इसका थ्री डी front elevation बनाया था। ये जो डुप्लेक्स हॉल है हमारा, इस हॉल को इस टाइप में हमने विंडो दिया है, यहाँ पर भी एक विंडो दिया है। और ये स्टेयरकेस का जो टावर है आप देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ पे हमने ग्लास वगैरह दिया है, तो काफ़ी बढ़िया इस साइड से हमें लुक नज़र आ रहा है। यहाँ पर जो विंडोज़ है ये हमारे लिविंग रूम का विंडोज़ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये किचन का विंडोज़ है। और ऊपर जो हमने बेडरूम दिया है इस बेडरूम का एक विंडोज़ है। यहाँ पर हमने बताया था आपको सीट आउट रखा गया है, तो यह जो है सीट आउट है। तो यह क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्लाइंट के लिए हमने प्लान बनाया था। आशा करता हूँ कि प्लान आपको डिटेल में समझ में आया और पसंद भी आया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो आपका कीमती समय दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।